हलो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम अरुज़र आप देख रहे हैं सक्सेने टेक्निकल आज की इस वीडियो में बात करेंगे UP ITI Admissions Form 2021 में अगर आप लोगों ने भी फिल किया है तो दोस्तों उसकी First Mary List जारी कर दी गई है करना और आपको कैसे New Admissions लेना इसके बारे में आपको जानकारी देंगे साती में बताएंगे कि New Admissions लेने की Last Date यहां पे कितनी है तो आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आप लोगो को ITI की मेरी लिष्ट एबं Allardment Letter को देखने के लिए ITI की Official Website पे आ जाना इस Website का जो लिंक है वीडियो के डिप सेक्षन में दे देंगे आप लोग वहाँ पे किलिक करके फाइनली इस Website पे आ सकते हैं जैसे Website आप लोगो ओपिन करेंगे आप लोगो को यहां पे पॉप अप देखने को मिलेगा पहल यहां पे आप लोग अपना ITI का Admission Letter देख सकते हैं यहां पे आप लोग अपना Registration Number, Date of Worth और दोस्तों यहां पे आपको Submit वाले Box पे किलिक करना है अगर आपका First Mary List में चैन होगा हुआ होगा तो दोस्तों आपका यहां पे Admission Letter मिल जाएगा अगर आपको यहां पे First Mary List में आपका नाम नहीं आया होगा तो दोस्तों आप लोग को यहां पे Second Mary List का बेट करना है यहां पे आप लोग को बता दें यह First Round की जो Allowment Letter है वो यहां से डाउनलोड कर सकते हैं और दोस्तों यहां पे First Mary List की जो Last Date है वो दोस्तों यहां पे 15.09.2021 है इसके बाद 16 या फिर 17 तार दोसिस से अपना फॉर्म को निकाल सकते हैं अगर आपका यहां पे लेटर जारी हो गया होगा तो आपके सामने लेटर आ जाएगा अनिता नहीं आएगा आप लोग को बता दें प्राइवेट कॉलिज में First Mary List के हिसाफ से एडमीसन लेने की Last Date 15.09.2021 है ठीक है अब बात कर ल लेना है इसके बाद आप लोगों को अपने कॉलिज जिस कॉलिज में आपका नाम आया है उस कॉलिज में 15.09.2021 तक जाके अपना कॉलिज में एडमीसन को ले लेना है यहां पे ध्यान देने वाली बात यह है कि आप लोग के पास हाई स्कूल की मार्शिट ओरिजिनल होनी च चाहिए आधार कार्ड होना चाहिए और पासपोर्ट साइज फोटो होने चाहिए यह सारे डाकुमेंट आप लोग ले जाके अपना न्यू एडमीसन कर सकते हैं राज की कॉलिज में जाके तो दोस्तों यहां पर आप लोगों को हम बता दें जिन स्टुडेंट का यहां पर अनिता आपकी जो सीट है वो कैंसिल कर दी जाएगी तो इस तरह का एक मैसिज हर स्टुडेंट के पास नहीं पहुचा होगा जिनका स्लेक्शन हुआ होगा फर्स्ट मेरिट में उन्हीं के पास पहुचा होगा फिलाल यही थी जो फर्स्ट मेरिट इसमें मेरे लिश्ट नह फिलाल इसी तरह से आप लोग अपना अलाटमेंट रिजल्ट को निकलवा के अपना न्यू एड्मिसन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं फिलाल यार इस वीडियो में बस इतना ही पसंद आ कीजिगा अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिगा हम मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ अब तक के लिए बाई बाई